दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में methotrexate tablet के बारे में, यानी folitrax tablet के बारे में जानेंगे। भाई ये किस टाइप की दवा आती है, कहाँ चलती है, डोज क्या होती है, कितने रुपए की मिलती है, सावधानी क्या है, किस तरह से लिया जाता है। सो वीडियो पूरा देखिएगा, संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों methotrexate एक मॉलिक्यूल नेम है, सोल्ट नेम है। इसके अंदर कई सारे ब्रांड आते हैं। इसके अंदर एक फेमस ब्रांड आता है folitrax. folitrax आता है इप्का कंपनी का। ये दोस्तों ढाई एम जी से स्टार्ट होता है, ढाई एम जी, पाँच एम जी, साढ़े सात एम जी, दस एम जी, पंद्रह एम जी, और इसके बाद इसका इंजेक्शन भी आते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा यूज की जाती है, लेकिन जो इस टेबलेट का यूज है ये लास्ट हथियार माना जाता है, यानी जब सारे हथियार फेल हो जाए तो एक हथियार ऐसा होता है जो काम करता है। तो आप कह सकते हैं ये तब दी जाती है जब बाकी दवाइयाँ काम करना बंद कर दे, यानी अनकंट्रोल डिजीज हो जाए तब ये हथियार काम में लिया जाता है, इस दवा का यूज किया जाता है। कहने का मतलब है कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है, डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं तो ध्यान रखिएगा। तो अभी बात कर रहे हैं ढाई एम जी भी। ढाई एम जी की प्राइस होती है करीब करीब पचास रुपए के आसपास दस टेबलेट, यानी सस्ती है। दोस्तों इस टेबलेट का यूज बहुत ही कम चांस में किया जाता है, और ये जो ढाई एम जी है ना, ये बच्चों में ज़्यादातर यूज होता है। बच्चा पाँच साल का, दस साल का, बारह साल का, पंद्रह साल का, आठ साल का, तो इस तरह के बच्चे जो होते हैं, छोटे बच्चे, वहां पर ढाई एम जी डॉक्टर देते हैं। अब देखिए methotrexate जो होता है ना, ये एक एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग भी होती है, इम्यूनोसप्रेसेंट मेडिसिन भी होती है, और सेल को रोकने वाली ये दवा भी होती है, सेल को आगे बढ़ने से, मल्टीप्लिकेशन होने से रोकने वाली दवा भी होती है। तो देखिए ये कैंसर में काम आती है। सबसे पहली प्रॉब्लम है कैंसर। कैंसर चाहे वो हेड के अंदर हो, चाहे कोई ट्यूमर हो, चाहे कोई स्किन कैंसर हो, या कोई हड्डी के अंदर कैंसर हो, कोई आंत का कैंसर हो, किसी भी टाइप का कैंसर हो, वहां पर उन सेल्स को आगे बढ़ने से रोकती है, उनको डाउन करती है, जिसके कारण कैंसर बढ़ रहा है। तो कैंसर की प्रॉब्लम में ये चलाई जा सकती है। दूसरा दोस्तों सोराइसिस की प्रॉब्लम। सोराइसिस की problem uncontrol psoriasis, severe psoriasis, यानी सोराइसिस दोस्तों एक पपड़ीदार खुजलीदार स्किन डिजीज होती है, स्किन प्रॉब्लम होती है। स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा खुजली चलती है, इतनी खुजली चलती है कि व्यक्ति खून निकाल लेता है। छोटे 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 मतलब खरूट से आते हैं, स्किन के ऊपर पपड़ी सी बन जाती है, स्किन सूखती बहुत ज़्यादा उसमें, वहाँ पर सूख के खुजली चलती है, खून आता है, काफ़ी लंबी चलती है ये प्रॉब्लम और काफ़ी खतरनाक दर्दनाक प्रॉब्लम होती है सोराइसिस। तो उस सोराइसिस की प्रॉब्लम में भी ये चलती है। एक्चुअली उसके पीछे कारण ऑटो इम्यून डिजीज होती है। Immune system auto immune system में बदल जाता है, यानी बॉडी के अपने ही सेल्स को खा जाता है। वहां पर उन सेल्स को प्रोटेक्ट करता है, सेल्स को डैमेज होने से बचाता है, उस कंडीशन में ये काम करती है। तीसरी दोस्तों प्रॉब्लम आती है अर्थराइटिस प्रॉब्लम, अर्थराइटिस प्रॉब्लम भी ऑटो इम्यून डिजीज के कारण ही होती है। उसके अंदर दोस्तों एक्चुअली होता क्या है कि जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन आ जाती है, पेन होता है, दर्द होता है, सूजन आती है, तो वहां पर ये एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग की तरह काम करती है, सूजन को, दर्द को ये कम करती है, पेन को कम करती है और वहां पर चलाई जाती है। यानी गठिया भाव की प्रॉब्लम में डॉक्टर दे सकते हैं। बच्चों में भी होता है, बड़ों में भी होता है, बड़े व्यक्ति भी इसका यूज करते हैं, वहां पर मिलीग्राम ज्यादा हो जाती है। या दोस्तों क्रोहन डिजीज, क्रोहन डिजीज दोस्तों आंत के अंदर एक प्रॉब्लम होती है, आंत में एक्चुअली सूजन आ जाता है, छोटी आंत बड़ी आंत दोनों को, दोनों के अंदर ये हो सकती है। उसके कारण दस्त लगते हैं, दस्त रुकते नहीं है, पेट में दर्द होता है, बार बार चलता रहता है, तो वहां पर बार बार होने वाले दर्द और दस्त को रोकने के लिए डॉक्टर दे सकते हैं। आंत के अंदर सूजन आ जाता है क्रोहन डिजीज में। या दोस्तों सफेद निशान की problem, white patch, vitiligo problem बच्चों में होती है, चेहरे के ऊपर दाग से दिखते हैं सफेद सफेद, तो वहां पर भी डॉक्टर दे सकते हैं। या स्किन के ऊपर कोई वाइट पैच है वो भी वहां पर भी डॉक्टर दे सकते हैं। जो वाइट पैच होते हैं ना, वहां पर जो सेल्स होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं, मर जाते हैं, तो वो वाइट पैच आगे ना बढ़े, स्किन के ऊपर सूजन ना आए, खुजली ना चले, जलन ना हो, तो डॉक्टर वहां पर दे सकते हैं। फेस के ऊपर भी हो सकता है, स्किन के ऊपर कहीं पर भी वाइट पैच बच्चे को हो सकते हैं, तो इन प्रॉब्लम में चलती है। ठीक है, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग होती है, इम्यूनो सप्रेसेंट मेडिसिन होती है। लेकिन दोस्तों इस टेबलेट की काफी सावधानियां हैं जो कि ध्यान से सुनिएगा। एक तो पानी खूब पीना है, अगर आप इसका यूज कर रहे हो पानी खूब पीना है। दूसरा दोस्तों ये जो बॉडी के अंदर सेल्स होते हैं ना उसको डैमेज करती है, कम, उनकी गति को कम करती है, इसलिए इसको साथ में फोलिक एसिड टेबलेट जरूर लेनी चाहिए। फोलिक एसिड विटामिन होता है, उसकी टेबलेट वैसे तो डॉक्टर दे देते हैं, अगर फिर भी नहीं दिया हो तो आपको डॉक्टर से बातचीत करके फोलिक एसिड टेबलेट जरूर लेनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा साइड इफेक्ट करती है, गर्म करती है और इम्यूनो, इम्यून सिस्टम को डाउन करती है और बॉडी के अंदर जो सेल्स बनते हैं उनको डाउन करती है, जिससे कि सेल्स की क्वांटिटी कम हो जाती है, खून की कमी भी हो सकती है और अलग-अलग प्रॉब्लम भी हो सकती है पेट के अंदर अगर सेल्स कम बन जाए तो। तो इसलिए फोलिक एसिड टेबलेट साथ में लेनी जरूर चाहिए। अगर इसकी डोज की बात करें तो सात दिन में एक टेबलेट चलती है, वीक में एक टेबलेट चलती है और अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं उन्होंने किस तरह से दी है। ठीक है, तो वीक में एक टेबलेट लेना है। जिस दिन आप इस टेबलेट का यूज करो उस दिन फोलिक एसिड टेबलेट नहीं लेना है, बाकी छह दिन फोलिक एसिड टेबलेट आपको रोज एक लेना है। इस तरीके से इसका डोज होता है और अपने डॉक्टर के अकॉर्डिंग लेना चाहिए। बात आते हैं भाई इसके क्या-क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं इस टेबलेट को लेने के बाद। तो इस टेबलेट को लेने के बाद कई बार देखा गया कि हेयर लॉस होता है, यानी बाल गिरते हैं, या दोस्तों इम्यून सिस्टम डाउन हो सकता है, आप बीमार पड़ोगे बार बार, या ये भी होता है कि आप नोजिया हो सकता है, एब्डोमिनल पेट, पेट के अंदर दर्द हो सकता है, लीवर के अंदर इंजाइम्स बढ़ सकते हैं। तो ये थोड़ी बहुत साइड इफेक्ट है इस दवा को लेने के बाद हो सकते हैं, ज़्यादा हो डॉक्टर को जरूर बताना चाहिए। तो दोस्तों संपूर्ण था folitrax ढाई एम जी टेबलेट के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।